दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये ए प्लस का ए पी दो सौ बासठ है। ये पहली बार डीजे सेटअप लोडिंग हो रहा है और आपको बता दें ये नया, बिल्कुल नया डीजे सेटअप है। एक भी बार अभी लोडिंग नहीं हुआ, अभी एक भी बार भी बुकिंग पर भी नहीं गया। फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हो ये ए पी दो सौ बासठ है। सबसे मेन कमी इसमें बताऊंगा ए पी दो सौ बासठ में इसकी कमी क्या है, और आपको एक चीज़ ये भी बताएंगे बहुत ही भारी नुकसान आज हुआ है। तो अभी आप लोगों को बताते हैं कि नुकसान क्या हुआ है। तो आपको आज हम आहूजा की भी मारेंगे और ए प्लस की भी मारेंगे, ठीक है। दोनों लोगों का भी हम थोड़ा सा समझा दे रहे हैं। तो यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हो ये डीजे सेटअप लोडिंग हो रहा है और यहाँ पर अभी डीजे सेटअप लोडिंग करते हैं और करने के बाद आप लोगों को हम बताते हैं इसकी प्रॉब्लम्स क्या है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो ये ए प्लस का है ए पी दो सौ बासठ, जो कि कैमरा थोड़ा सा यहाँ पर वाइट ज़्यादा हो रहा है तो थोड़ा सा कंट्रोल नहीं हो रहा था क्योंकि धूप आ रहा था बहुत ज़्यादा। तो देख सकते हो भाई यहाँ पर अभी आपको हम दिखाते हैं, ठीक है। इसको लोडिंग होने दो और इसकी खास बात अभी बताते हैं और अच्छाई बुराई सब कुछ बताते हैं। यहाँ पर इसके स्पीकर की क्वालिटी की बात करें काफ़ी अच्छा है, कैबिनेट की बात करें काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसका जो पेंट है, पेंट इतना घटिया किस्म का किए हैं कि आपको क्या ही बताएं। आपको दोस्तों एक चीज़ बता दें कि ए प्लस जो पहले पेंट करता था ब्लैक कलर में, उसकी मजबूताई काफ़ी अच्छी थी, लेकिन इसकी जो पेंट की मजबूताई जो है बहुत ही डाउन है, ठीक है। मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो ए प्लस है, ए प्लस में जो होता है हमारा जो फेविकोल होता है, जो जिससे हम लोग मजबूताई करते हैं, वो चीज़ बहुत ही ख़राब है। फिनिशिंग की बात करें, फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, लेकिन पेंट में थोड़ा सा इम्प्रूव कीजिए, मैं ये कहना चाहूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो गई ए प्लस की, तो ए प्लस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मुझे लगी, सब कुछ काफ़ी अच्छा है, बट इसका जो यहाँ पर पेंट है, पेंट मुझे सबसे घटिया लगा, ठीक है। इसका जो पेंट है ऐसे उचटा है जैसे रबड़ हो ना, उस टाइप का हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे तीन टॉप लोडिंग हो चुके हैं और अभी आप लोगों को हम दिखाते हैं कि कैसे सेटअप लोडिंग हुआ है। फ़िलहाल फ्रेमिंग देख सकते हो, फ्रेम कैसे बना हुआ है और आपको सब कुछ अभी देखने को नज़र आएगा। तो चलिए अभी आपको दिखाते हैं आगे मामला क्या हुआ। आगे काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा है और अभी आहूजा की भी मारी जाएगी। आहूजा में क्या प्रॉब्लम्स आई, आहूजा के एम्पलीफायर में क्या हुआ, भाई एक भी बार अभी एक भी पैसा नहीं कमाया गया आहूजा के एम्पलीफायर से और उसमें दिक्कतें आ गई। और क्या दिक्कतें आई अभी आपको हम बताते हैं। मतलब ब्रांड पे हम लोग इतना भरोसा करते हैं, ठीक है, कि आहूजा एक हमारा जाना माना ब्रांड है, लेकिन जब जाना माना ब्रांड ही धोखा दे जाए तो फिर गलत बात है ना। तो चलिए अभी आपको दिखाते हैं यहाँ पर क्या दिक्कतें आहूजा में आई हैं। और ये फॉर्म सेफ्टी के लिए डाले दे रहे हैं कि हमारे जो कैबिनेट्स हैं इसमें स्क्रैच ना आए, बट यहाँ पर फॉर्म डाला जा रहा है, आप देख सकते हो स्क्रैच की वजह से यहाँ पर इसमें डाला जा रहा है, तो आप देख सकते हो। और काफ़ी लोग बोलते हैं भाई कि ये ए पी दो सौ बासठ का प्राइस क्या है, तो मैं आपको बता दूं ए पी दो सौ बासठ का प्राइस इस टाइम अप्रॉक्स मैं आपको बता दूं पचास हज़ार से लेके पचपन हज़ार में है, बट कहीं कहीं पर आपको साठ हज़ार देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो एक्सपो का रेट था बहुत ही गंदा रेट जहाँ यहाँ था वहाँ पर साठ हज़ार था, तो लोग अब साठ हज़ार ही बता रहे हैं, तो पचपन हज़ार से साठ हज़ार में आपको मिल जाएगा। बट मैं आपको बता दूं यहाँ पर लखनऊ में लिया था भाई ने, तो यहाँ पर पचास हज़ार का पेयर आपको देखने को मिल जाता है। पचास हज़ार में यहाँ पर दिया था, शायद ओल्ड स्टॉक हो या कुछ भी हो, I don't know, but यहाँ पर पचास हज़ार में मिला था। और जो हमारे बारह इंच ऊपर है यहाँ पर मिड के लिए, तो यहाँ पर बारह इंच जो हमारे हैं इसमें ए प्लस के दो सौ वाट के स्पीकर हैं, दो सौ वाट के भी स्पीकर काफ़ी अच्छे हैं। और बॉक्स आप देख सकते हो, जे बी एल मॉडल है बारह इंच, और ए प्लस भी आप देख सकते हो, इसका कलर बारह इंच का ब्लैक है और इसका अलग है। तो अभी हम लोग इसका पूरा सेटिंग करेंगे और अभी आप लोगों को हम दिखाते हैं कि भाई एम्पलीफायर में क्या दिक्कतें आई हैं, कैसे क्या हुआ है, सब कुछ बताएंगे, क्योंकि पहली बार डीजे सेटअप लोडिंग हुआ है और पहली बार में ही ऐसा हो जाता दिखा रहा है। तो फाइनली यहाँ पर डीजे बेल्ट भी कस चुका है और यहाँ पर डीजे भी लोडिंग हो चुका है। और आगे सेफ्टी के लिए जाली बांधी जा रही है कि भाई जानते हो कि बारात में लोग डांस करते हैं, नाचते हैं तो लात मार देते हैं डीजे पे या कुछ आ जाता है, तो हमारी जाली पीछे जाती है। तो सो यहाँ पर सेफ्टी के लिए जाली बांधी जा रही है, ना कि और किसी के लिए, सेफ्टी के लिए होता है। यहाँ पर जाली जल्दी ख़राब ना हो, क्योंकि लात मार देते लोग तो धीरे धीरे करके पेंट भी उखड़ने लगता है, कई सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। हमारी सबसे मेन तो जाली पिचक जाती है तो फिर स्पीकर जो हमारे लुक में देखने में अच्छे नहीं लगते। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी जो है जाली कसी जा रही है सेफ्टी के लिए, और डीजे काफ़ी अच्छा बज रहा था। और यहाँ पर आप देख सकते हो भाई सबसे मेन प्रॉब्लम आपको दिखा दे, ये हमारा भाई आहूजा का एम्पलीफायर है। और आहूजा के एम्पलीफायर में यहाँ पर आप देख सकते हो इसको हम खोल रहे हैं एस पी ए दस हज़ार, यहाँ पर आप देख सकते हो भाई एस पी ए दस हज़ार, ठीक है, आहूजा की ओरिजिनल, आज तक लाइफ में ज़िंदगी में खुली नहीं, फर्स्ट टाइम खुल रही है और फर्स्ट टाइम ही बिगड़ गई। बिगड़ी क्या है इसमें के माउस पैड चले गए थे भाई, मतलब इतने हल्के इतने ख़राब माउस पैड कंपनी क्यों लगाती है भाई कि मतलब एक भी बार कोई बंदा यूज़ ना करे, मतलब दुकान से चेक करके आए यहाँ पर गड़बड़ हो जाए, ठीक है, ये बहुत ख़राब बात है। और मैं आहूजा वाले भाइयों से कहना चाहूँगा कि इसमें थोड़ा सा सुधार करो, क्योंकि इतनी महंगी आप एम्पलीफायर देते हो और वारंटी सिर्फ लेते हो वो भी ट्रांसफार्मर की। ट्रांसफार्मर तो सबको पता है कि भाई नहीं चलता, लेकिन कुछ स्पेयर पार्ट्स के भी आप वारंटी लिया करो, जैसे कि माउस पैड हो गए और आइडियो के कार्ड हो गए, आइडियो कार्ड हो गए, इस सब के वारंटी लिया करो ना। या तो फिर वो इतने महंगी एम्पलीफायर मत दिया करो, इतनी महंगी एम्पलीफायर दे देते हो, वारंटी सिर्फ ट्रांसफार्मर की लेते हो।
फाइनली हम लोगों ने फिर एम्पलीफायर को खोला, हमने कहा कि देखते हैं, चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम्स क्या आ रही है। तो आपको एक चीज़ बता दें कि माउस पैड जला था शायद, तो भाई उससे मैंने पूछा तो उन्होंने बोला कि माउस पैड गड़बड़ था। और आपको एक चीज़ ये भी बताना चाहेंगे कि यहाँ पर ये एम्पलीफायर जो थी फॉल्ट मार रही थी। फॉल्ट में जब हम लोग ऑन करते थे, स्विच ऑन करते थे, एमसीबी उठाते थे, तो जनरेटर मतलब इतना धुआं देने लगता था, जैसे कि होता है ना कि जनरेटर के दोनों तार एक में जोड़ दें तो धुआं देने लगे इंजन, वैसा ही सीन यहाँ पर कुछ था कि इतना तेज़ जनरेटर धुआं दे रहा था कि भाई पूछो ही मत। तो इसलिए हम आपको बता दें कि यहाँ पर ये थोड़ा सा सुधार कीजिए आहूजा। और यहाँ पर आप देख सकते हो आहूजा के जो, जो भी ब्रांडिंग है, इसमें ट्रांसफार्मर, इसमें सब में स्टिकर्स लोगो लगा हुआ है। आप देख सकते हो एम्पलीफायर खुली हुई है। और ये वारंटी में होती तो डायरेक्टली यहाँ पर सीधा यहाँ पर आहूजा सर्विस सेंटर में जाती, बट यहाँ पर आपको हम बता दें कि यहाँ पर कोई सर्विस सेंटर नहीं, बस भाई स्पीकर इसकी वारंटी है ओनली यहाँ पर ट्रांसफार्मर की, तो कौन सर्विस सेंटर ले जाए। तो मैं निवेदन करूँगा कि आहूजा वाले भाइयों, इतना पैसा कमाते हो, आधा धुंध पेलते हो पैसा, तो आप एक सर्विस सेंटर ना खुलवा दो हर स्टेट में, हर ज़िले में आप एक सर्विस सेंटर खुलवा दो जिससे लोगों को आसानी हो बनवाने में। आप पैसे ले लो, आप पैसे अच्छे लो, लेकिन हम लोगों को ओरिजिनल चीज़ तो मिल जाएगा। यहाँ पर दुकानदार अंधा पेल रहे हैं पैसा, ठीक है। तो आप एक सर्विस सेंटर खुला दो जिससे आपकी महान कृपा होगी। तो गाइस आज की वीडियोस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और यहाँ पर इस वीडियोस को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो सबसे पहले आपको बता दूँ, आज के ज़माने में भाई ब्रांड का भी कोई भरोसा नहीं रह रहा है, भरोसा ही नहीं हो रहा है भाई कि ब्रांड कितनी जल्दी ख़राब हो गया। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।